नमस्कार, मैं Dr. Ranjana Becon, senior consultant obstetrics gynaecology, Manipal Hospital Ghaziabad. आज हम बात करेंगे Menopause के बारे में। लेडीज़ इस बारे में जानती तो हैं कि उनको Menopause होता है, होगा, सभी को होगा, लेकिन ये क्या चीज़ होती है, क्यों होती है, इस बारे में ज़्यादा जानकारी अक्सर लोगों को नहीं होती। Menopause हम तब कहते हैं जब कम से कम 12 महीने गुजर जाएं और आपको पीरियड्स ना आए हों। Menopause एक नेचुरल बायोलॉजिकल फिनोमिनन है जो सभी महिलाओं को 40s और 50s में होता है। भारतीय महिलाओं में हमारी एवरेज एज 47-48 इयर्स है जब लोगों को Menopause हो सकता है। अब बात यह आती है कि हमें पता कैसे चलता है, इसके symptoms क्या हैं। Menopause के symptoms irregular periods, night sweats, mood swings, vaginal dryness, thinning of hair, weight gain वगैरह वगैरह। इसमें खास करके हॉट फ्लैशेस और नाइट स्वेट्स लेडीज़ को बहुत तंग करते हैं। ये क्यों होते हैं, कैसे होते हैं, इसके बारे में हम फिर से बात करते हैं। इसका कॉज क्या है, आखिर Menopause होता क्यों है? Menopause पहली बात natural declining of female hormones हमारे बॉडी में 30 उम्र के बाद लेट थर्टीज़ में स्टार्ट हो जाता है। फोर्टीज़ तक, मिड फोर्टीज़ तक अच्छे से हमारा हार्मोन कम हो जाता है और एंड ऑफ फोर्टीज़ यानी कि अर्ली फिफ्टीज़ तक Menopause बिल्कुल हो जाता है। तो basically it's a natural phenomenon जिसमें हमारे शरीर में ईस्ट्रोजन हार्मोन डिक्लाइन होता है। अब ईस्ट्रोजन हार्मोन डिक्लाइन होने की और भी कई तरीके हो सकते हैं, जैसे कि किसी का ओवेरियन सर्जरी हुई हो, दोनों ओवरीज निकाल दी गई हो, किसी कारणवश यदि ओवरीज निकल गई हैं तो आपके शरीर में हार्मोन सख्त कम हो जाएंगे, जिसके कारण पीरियड्स बंद हो जाएंगे और पीरियड्स बंद होने से आपका एक तरह से सर्जिकल Menopause क्रिएट हो जाता है। उस स्थिति में भी आपको सेम symptoms आते हैं, जैसे night sweats, hot flashes, vaginal dryness, mood swings, weight gain, बहुत सारी इरिटेबिलिटी, एंग्जाइटी, कुछ लोगों को माइल्ड डिप्रेशन भी हो सकता है। इसके अलावा और रीजंस जो होते हैं जैसे रेडिएशन और कीमोथेरेपी। कुछ कैंसर पेशेंट्स को अगर रेडिएशन मिल रहा, के, कीमोथेरेपी मिली हो तो पीरियड्स कुछ रोज़ रुक जाएंगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी फर्टिलिटी रिज्यूम नहीं हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है और उसके लिए आपको सावधान होना होगा। और अगर आपको रेडिएशन, ओवेरियन टारगेटेड रेडिएशन होता है, उस स्थिति में आपकी ओवरीज काम करना बंद कर देती हैं और आपको Menopause हो जाता है।
आखिरी बात होती है प्राइमरी ओवेरियन फेलियर। जब आपकी ओवरीज 40 वर्ष से उम्र से पहले काम करना बंद कर दें या किसी कारणवश वो बहुत ज़्यादा हार्मोन अच्छे से नहीं बना पा रही हैं, तब भी 40 से पहले यदि आपका Menopause हो जाता है तब उसे हम प्रीमेच्योर Menopause कहते हैं। इसके बाद बात आ जाती है कि इसके कॉम्प्लिकेशंस क्या हैं। Menopause के कॉम्प्लिकेशंस हैं कार्डियोवैस्कुलर डिसऑर्डर्स। Menopause होने के बाद लेडीज़ भी कार्डियक डिजीज़ेस के लिए उतनी ही प्रोन होती हैं, बल्कि ज़्यादा हो जाती हैं मर्दों की अपेक्षा। दूसरी ऑस्टियोपोरोसिस। हमारी हार्मोन कम होने के कारण बोन्स ब्रिटल और वीक हो जाती हैं। इसके लिए हमें सावधान रहना होता है कि हम अपने डॉक्टर से टाइम से मिलें और अपनी bone mineral density, vitamin D, calcium के बारे में जांच कराते रहें। उसके बाद बात आती है यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस। Menopause होने के बाद हमारी यूरिन लीक हो जाती है, जैसे हम जब छींकते हैं, खांसते हैं, इसे हम स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस कहते हैं। इसकी वजह ये होती है कि ईस्ट्रोजन की कमी के कारण वजाइनल और यूरेथ्रल टिश्यू वीक हो जाता है, पेल्विक मस्कुलेचर वीक हो जाता है, जिसके कारण हम अपनी यूरिन होल्ड नहीं कर पाते। जब आपको यूरिन लग रहा है, आप बाथरूम तक जाते हैं और वहाँ पहुँचने तक आपको लगता है कि लीक हो गया है, इसे हम अर्ज इनकॉन्टिनेंस कहते हैं। ये हमारा Menopause के कारण ही होता है। इसके अलावा होता है रिड्यूस सेक्सुअल लिबिडो। लेडीज़ को वजाइनल ड्राइनेस के कारण बहुत तकलीफ़ होने लगती है, तो उनका इच्छा नहीं होती कि वो किसी प्रकार का शारीरिक संबंध बनाएं। और लास्ट में आ जाती है बात वेट गेन की, कि Menopause के कारण मेटाबॉलिज्म रेट रिड्यूस हो जाती है और महिलाओं का वेट बढ़ने लगता है। तो ट्रीटमेंट क्या किया जाए? ट्रीटमेंट ये है, कुछ लोगों को जो अप्रोप्रिएट कैंडिडेट्स हैं उन्हें हार्मोनल थेरेपी दे सकते हैं। अत्यधिक हार्मोन की कमी होने की स्टेट में या बहुत ज़्यादा यूरिनरी लीकेज हो रहा है तो वजाइनल ईस्ट्रोजन क्रीम्स लगाई जा सकती हैं, जिससे कि वजाइनल टिश्यू में थोड़ा सा हेल्थ वापस आ जाती है और उनकी स्ट्रेंथ बढ़ जाती है। दूसरा हम कर सकते हैं vaginal exercises, low dose anti depressants दे सकते हैं लोगों को, वजाइनल एक्सरसाइजेस, पेल्विक एक्सरसाइजेस कर सकते हैं कि पेल्विक फ्लोर मस्कल की स्ट्रेंथ बढ़ जाए। लेडीज़ को जब डिप्रेशन हो तो लो डोज एंटी डिप्रेसेंट दिया जा सकता है कुछ दिनों के लिए, जिस जो उनको मूड स्विंग से बचाता है। अब बात आती है कि और हम क्या कर सकते हैं। लाइफस्टाइल चेंजेस कर सकते हैं। हम योगा, मेडिटेशन, रिलैक्सेशन टेक्निक्स को अपनाकर अपने मन को, एंजाइटी को, डिप्रेशन को शांत रख सकते हैं। हम बैलेंस डाइट लें, इस तरह से खाएं कि हमारा वेट गेन ना बढ़े, रेगुलर एक्सरसाइजेस करें, विजाइनल डिस्कम्फर्ट को दूर करने के लिए हम water based jellies K Y jelly की तरह यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से हम सोएं और पेल्विक एक्सरसाइजेस तो ज़रूर करते रहें और याद रखें स्मोकिंग बिल्कुल भी ना करें। मेरे ख्याल से इतना सब कुछ होने के बाद अगर हम सोचें कि डायग्नोसिस कैसे बनेगी, तो Menopause की डायग्नोसिस साइंस एंड symptoms पर ही आधारित है कि बारह माह तक आपका पीरियड ना आया हो, साथ में यदि ज़रूरी नहीं लेकिन यदि आपको मूड स्विंग्स हो रहे हैं, hot flashes, night sweats, chills, hair fall, weight gain, तो आप अपने डॉक्टर से मिलें और वो आपकी हेल्प करेंगे। अभी के लिए Menopause के बारे में बस इतना ही। धन्यवाद।